दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है M Tech यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आप किसी दूसरे व्यक्ति के मोबाइल के सारे के सारे फ़ोटो और सारे के सारे वीडियो को अपने मोबाइल पर देखना चाहते हैं तो ये चीज़ आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। हो सकता है दोस्तों, आपके भी मोबाइल के सारे के सारे फ़ोटो और सारे के सारे वीडियो कोई दूसरा व्यक्ति अपने मोबाइल पर बहुत ही आसानी से देखता होगा और आपको पता भी नहीं चलता होगा। तो अगर आप ये पता करना चाहते हैं कि मेरे मोबाइल का सारे के सारे फ़ोटो और सारे के सारे वीडियो कोई दूसरा व्यक्ति देख रहा है, या फिर आप ये सीखना चाहते हैं कि किसी दूसरे व्यक्ति के मोबाइल के गैलरी के सारे के सारे फ़ोटो और सारे के सारे वीडियो अपने मोबाइल पर कैसे देखते हैं, तो इसके लिए आप लोगों को बने रहना होगा इस वीडियो के आखिरी तक। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए व्यक्ति हैं तो आप सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम लोगों को अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर सिंपली सर्च कर देना है गूगल फ़ोटो। ये एप्लीकेशन हम सभी के मोबाइल में उपस्थित रहते हैं, पर दोस्तों यहाँ पर हम लोगों को सबसे पहले इस गूगल फ़ोटो वाले ऐप को अपने मोबाइल में अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद ही हम लोग इसको ओपन करेंगे, तो आप लोग फटाफट इसको अपडेट कर लीजिए। अब चलिए इसको ओपन करके सीख लेते हैं कि कैसे किसी दूसरे व्यक्ति के मोबाइल के सारे के सारे फ़ोटो और सारे के सारे वीडियो अपने मोबाइल पर देखते हैं। दोस्तों, सबसे नीचे यहाँ पर एक शेयरिंग का ऑप्शन मिलता है, तो इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एड पार्टनर अकाउंट का ऑप्शन मिल जाता है। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो हम लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर शेयर योर लाइब्रेरी का ऑप्शन दिए हुआ है और नीचे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिए हुआ है। तो अगर आपका मोबाइल सुरक्षित है, कोई दूसरा व्यक्ति हैक नहीं किए हुआ है, तो इस तरह का हैंड मिला होगा, और इस तरह का हैंड नहीं मिला होगा तो वाकई में आपका मोबाइल हैक हो चुका है। कोई दूसरा व्यक्ति आपके मोबाइल के गैलरी का सारे के सारे वीडियो और फोटो देखते होंगे, तो इस तरह का हैंड मिला होना चाहिए। इसके बाद चलिए गेट स्टार्टेड पर क्लिक करते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल में जो भी जीमेल आईडी होंगे वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अगर आप किसी दूसरे व्यक्ति के जीमेल को यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं ताकि आप अपने मोबाइल के सारे के सारे फ़ोटो और सारे के सारे वीडियो उस जीमेल पर शेयर हो सके, तो इसके लिए आपको यहाँ पर जीमेल सेलेक्ट कर लेना होगा। चलिए मैं यहाँ पर एक अपना जीमेल सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे।
और जिसके बाद सबसे नीचे सेंड इनविटेशन का ऑप्शन मिलता है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे मोबाइल के सारे के सारे फ़ोटो और सारे के सारे वीडियो इस जीमेल पर जाना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये आप लोगों को नहीं करना है। चलिए मैं यहाँ पर करके आप लोगों को दिखा देता हूँ कि अगर आपके मोबाइल में होगा भी तो आप इसको कैसे हटाइएगा। मान लीजिए अब ये हो चुका है, अब हम इस जीमेल को इस मोबाइल में ऐड कर चुके हैं। तो इसको अगर हटाना हो तो सिंपली क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हम लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी तीन ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो सबसे नीचे कैंसिल का ऑप्शन हम लोगों को देखने को मिल जाता है। तो सिंपली कैंसिल पर क्लिक करके हम लोगों को यहाँ से स्टॉप शेयरिंग पर क्लिक करके इसको हटा देना है अपने मोबाइल से। तो इस तरह से आप किसी भी दूसरे व्यक्ति के मोबाइल में अगर इस एप्लीकेशन में जाकर अपना जीमेल यहाँ पर डाल देते हैं तो उसके मोबाइल के गैलरी का सारे के सारे फ़ोटो और सारे के सारे वीडियो आपके मोबाइल पर आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो सिंपली इस तरीके से आप किसी भी दूसरे व्यक्ति के मोबाइल के गैलरी के सारे के सारे फ़ोटो और वीडियो को बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। और आप इस तरह पता भी कर सकते हैं कि कोई दूसरा व्यक्ति आपके भी मोबाइल के गैलरी के सारे के सारे फ़ोटो और वीडियो देख तो नहीं रहा है। तो I hope दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर ठोक दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नए टेक्निकल वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।